बहुत दिनों के बाद शाम के समय मित्रों के साथ भोजन करने का कार्यक्रम बना। मित्र इकट्ठे हुए एक रेस्टोरेंट में, पुरानी चर्चाएं होने लगी, नई बातें भी लगातार साथ में चलने लगी, आगे बढ़कर क्या-क्या करना है वो भी सब कुछ एक तरह से वहाँ डिस्कशन का बेस बना। घंटे डेढ़ घंटे बाद जब उस मेज़ से उठकर आगे बढ़े और पीछे मुड़कर देखा तो न जाने कितनी ही प्लेट्स के साथ में अच्छा खासा जूठन छूटा हुआ था। घर पहुंचे, बच्चे से पूछा क्या चल रहा है, उसने भी जवाब दे दिया ठीक चल रहा है। एक औपचारिकता के वशीभूत होकर वो भी चर्चा पूरी हो गई। ऑफिस से निकल रहे थे कुछ दिनों पहले, कुछ कार्य जो सामने थे हर एक में थोड़ा-थोड़ा कामकाज हुआ और अधूरापन छूटता चला गया। जीवन बारंबार संतुष्टि की गुहार लगा रहा था और हम बड़ी-बड़ी आकांक्षाओं के साथ में संतुष्टि को देख रहे थे, परंतु आज के दिवस में जहां-जहां गए, जो जो कार्य किया, वहां वर्तमान में मौजूद रहे या नहीं वो बात अलग, परंतु छोटी-छोटी स्थितियों के साथ में जो संतुष्टि हो सकती थी उसका स्वाद ले ही नहीं पाए। एक बार जब ऑफिस का कामकाज निवृत्त कर रहे थे, पीछे मुड़कर देखते क्या स्थितियां हैं और कैसे कैसे हमने कार्य किया, तो वहां से एक अलग स्पष्टता सामने निकल कर आती कि ये कार्य इतनी संतुष्टि के साथ में हुआ। बच्चे के साथ में जब चर्चा चल रही थी और पूरी तन्मयता से उससे पूछते क्या चल रहा है, क्या कर रहे हो, उसकी सुनते, डिस्कशन का बेस बनाते, वहां पर भी संतुष्टि थी। मित्रों के साथ में बड़ी बड़ी बातचीत चल रही थी, परंतु जब उस मेज से उठ रहे थे और उस प्लेट को देख रहे थे, यदि एक अन्न का दाना भी वहां पर जूठन के आधार पर नहीं होता, वो भी स्वयं के लिए संतुष्टि का एक अग्रगामी स्तर होता। परंतु व्यक्ति ऐसे छोटे-छोटे कोनों में असंतुष्टि छोड़ता चला जाता है और स्वयं को बहुत बड़े लक्ष्यों के साथ में जोड़ता और सोचता है कि यहां सफलता हासिल करके संतुष्ट होऊंगा। बात बहुत छोटी सी है जो जीवन के भीतर असर करने वाली होती है। शर्ट पे यदि एक छोटा सा भी स्याही का दाग लगा होता है तो व्यक्ति खुद को कॉन्फिडेंट फील नहीं कर पाता कई बार, और मन बारंबार वहीं पर भटकता रहता है। इसी तरह से हम न जाने अपने कामकाजी जीवन में हम पारिवारिक स्तर के ऊपर स्वयं के साथ में ऐसी न जाने कितनी ही छोटी-छोटी चीज़ें छोड़ जाते हैं जो अवचेतन के साथ में लगातार रेड आउट होती रहती है, परंतु हम संतुष्टि के द्वार कहीं और खोलने वाले होते हैं और खोजने वाले होते हैं। ये कर देंगे तो संतुष्टि है। मन बेचैन है कई बार कहा जाता है, परंतु जैसे ही ये सारे प्रोसेस डिसिप्लिन में आने लगते हैं, यकीन मानिए जीवन बहुत बड़े बदलाव के संकेत के साथ में होता है। जो वर्तमान में कर रहे थे, भले ही कामकाज हो या कोई और जिम्मेदारी का निर्वहन, वहाँ जैसे ही संतुष्ट निकल कर आती है, यात्रा पूर्णतया परिवर्तित होती चली जाती है और अनुशासन पर शासन स्थापित होने लगता है। इसी वजह से इन छोटे-छोटे कोनों में जैसे ही संतुष्टि निहितार्थ होने लगती है, जीवन के अर्थ विशेष बदलने लगते हैं। इन सारी ही चर्चाओं के बाद हम आपके समक्ष 7 दिसंबर 2022 का dainik rashifal लेकर उपस्थित हुए हैं। चंद्रमा की स्थितियां वृषभ राशि स्थान में, कृतिका नक्षत्रीय सूर्योदयकालिक परिधि आधार वहीं बुधवार रहेगा। मार्गशीर्ष मास शुक्ल पक्ष चल रहा है। पूर्णिमा व्रत आज के दिवस विशेष में ही संपन्न होने वाला रहेगा। और हम चर्चा की शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। व्यापारिक जीवन में यहाँ धनागमन के अच्छे संकेत साथ में रहेंगे। आए हुए अवसरों के साथ जुड़ने का प्रयास करें। यात्राओं के साथ चलते हुए भी यहाँ बेटरमेंट के प्रोस्पेक्ट साथ में बने हुए हैं। नौकरी पेशा जीवन में छोटे-छोटे विवादों से बचें और ख़ुद को हैसल फ्री अप्रोच के साथ में कामकाज की ओर बढ़ाने का यत्न प्रयत्न करते चले जाएं। कुटुंबी जनों का सहयोग बहुत अच्छे से यहाँ आपके साथ में है। जो कार्य लंबे समय से अटकाव की तरफ थे, कोई रास्ते मिल ही नहीं पा रहे थे, वहाँ पुनः आपके लिए एक तेज़ी निकल कर आने वाली हो सकती है। स्वास्थ्य आज मजबूती लिए हुए है, परंतु थ्रॉट इन्फेक्शन को रिलेट करते हुए जो छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स होती है उससे खुद को काफ़ी हद तक सावधान रखने का प्रयास आप ज़रूर कीजिएगा। वृषभ राशि, किसी भी इंटरव्यू की तरफ जा रहे हैं, एक कॉन्फिडेंट अप्रोच आपके साथ में बनी रहेगी। गृहस्थ पक्ष का सहयोग आपके साथ है। वहीं जो आप शेयर मार्केट संबंधी कार्य में हैं, दोपहर साढ़े बारह बजे से लेकर ढाई बजे तक का समय अंतराल आपके लिए परिपक्वता लिए हुए है। एक्सपोर्ट संबंधी कार्य में बड़े निर्णय में थोड़ा सा गैप देकर चलिएगा। वहीं यात्रा कर रहे हैं, कोई भी डॉक्यूमेंट कैरी करने हैं, कोई और आपके साथ में कोई ऐसी फाइल आदि की अप्रोच है, बहुत अच्छे से चेक कर ली जाए तो बेहतर है। ऑटोमोबाइल संबंधी कामकाज में तीव्रता के मानक यहाँ साथ रहने वाले होंगे। वहीं गृहस्थ पक्ष की ओर से सुखद खबरें भी आपका इंतजार कर रही है, जो मानस पटल को लगातार संतुष्टि के प्रबल वेग देती चली जाएगी। वहीं आर्टिस्टिक फील्ड के साथ में आप जुड़े हुए हैं, मेजर बेसिस के डेवलपमेंट साथ में है, जो कहीं ना कहीं फाइनेंशियल गेन की एक अच्छी अप्रोच को आपके लिए दर्शाने वाले हो जाते हैं। रुकावट और बाधा दूर दूर तक भी नहीं, अपनी क्षमताओं पर विश्वास करके निरंतर आगे बढ़ने का प्रयास आप ज़रूर करने वाले रहें। मिथुन राशि, खर्चों पर नियंत्रण रखकर चलने का प्रयास कीजिएगा। गृहस्थ पक्ष का सहयोग आपके साथ में बना रहने वाला होगा। वहीं हायर एजुकेशन को रिलेट करते हुए पोजीशन में कोई भी बड़ा डिसीजन यदि आपको लेकर चलना है, उस हिसाब से भी इस समय को आपके लिए बहुत अच्छा कहा जाएगा। यही वो अंतराल है जहां पर विदेश संबंधी कार्यों में संभावनाओं का केंद्र बिंदु आपके साथ जुड़ा हुआ है। कोई निर्णायक मीटिंग है, ये याद रखें कि सुना अधिक जाए, कहा निर्णायक आधार के ऊपर ही जाए और इसी के साथ में फैक्ट्स को लगातार नोट डाउन किया जाए। जो काम की जानकारी है उसको दिमाग के साथ साथ कलमबद्ध भी किया जाए, ये याद रखिएगा। वहीं सुबह के अंतराल में जो कई बार अनिद्रा की स्थितियां सरदर्द संबंधी आधार को लेकर आती है, उसके लिए भी प्रॉपर बेस के ट्रीटमेंट को लेकर चलिएगा। छोटे छोटे गैप में भी पावर नैप असरकारक सिद्ध होती है और आज के भागदौड़ में ये सफलता का प्रमुख सूत्र आपके लिए कहा जा सकता है। कर्क राशि, सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में वृद्धि है तथा क्षमताओं के ऊपर विश्वास करके आगे बढ़ने का प्रयास कीजिएगा। पराक्रम यहाँ एक अलग वेगवान आधार के साथ में बना हुआ है। यात्राओं से संबंधित कामकाज में कहीं पर भी हिचकिचाने की आवश्यकता नहीं है। एकांत में मन रचने और बसने वाला होगा, वहीं से संतुष्टि के प्रयोजनार्थ आधार लगातार निकल कर आने वाले होंगे। ये याद रखिएगा कि किसी भी संबंध आदि की चर्चा चल रही है, हम कई बार एक रिएक्टिव अप्रोच में होते हैं, परंतु यहाँ जो भी पोजीशन सामने है उसको एक्सप्लोर करते हुए चलने का प्रयास आप ज़रूर करने वाले रहें। ये एक निवेदन। तरल पदार्थ संबंधी कामकाज में बहुत अधिक जल्दबाजी करने से बचना आपके लिए आवश्यक कहा जाएगा। और ये भी याद रखिएगा कि वाकपटुता संबंधी जो स्थितियां हैं बहुत अच्छी कही जा सकती है। जो आप कह रहे हैं उसमें एक कन्विंसिंग पावर बेहद शानदार तरीके से बनी हुई है, इसमें कोई भी दुविधा के क्रम मौजूद नहीं है। चर्चा सिंह राशि की, नौकरी पेशा जीवन में आप स्वयं को व्यवस्थित होता हुआ आज देख रहे हैं। जो भी कमिटमेंट आपने किए थे उनकी पूर्णता के वेग भी आपके साथ बने हुए। माता के स्वास्थ्य को लेकर बनी हुई चिंताओं में अब काफी हद तक कमी आ सकती है। जॉब में जो ऑफिस पॉलिटिक्स की अप्रोच आपको डिस्टर्ब कर रही थी उससे दूर हटकर जब आप अपने कामकाज को ही पूरी ही वेगवान आधार के साथ देखते हैं तो चिंताओं से मुक्ति के क्रम बनाते चले जाते हैं। इच्छा शक्ति का अभाव दूर दूर तक भी नहीं है। गृहस्थ पक्ष का सहयोग आपके साथ में बना हुआ है और वहीं छोटी छोटी बातों में सोच में जो रुग्णता रहती है उससे पूर्णतया बचकर चलने का प्रयास ज़रूर कीजिएगा। और इसी एक बात के साथ में ये भी नोटिस करें कि जो यहाँ आप मेडिकल और टेक्निकल फील्ड के साथ में जुड़े हुए हैं, कोई भी नया अनुभव मिलता है उसकी सहर्ष स्वीकारोक्ति अपने साथ ज़रूर बनाकर रखें।
यात्रा बढ़ाते हैं कन्या राशि की ओर तो भाग्य का सहयोग आज आपके साथ मौजूद है। वहीं शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक का समय अति उत्तम। संतान पक्ष के साथ छोटी छोटी बातों में उलझने से बचिएगा। प्रोफेशनल लाइफ में आपके द्वारा जो प्रोफेशनल अप्रोच को अचीव किया गया है, जहां डिस्ट्रैक्शंस बहुत कम है, फ्लॉलेस बेसिस बने हुए हैं, हमने उस कंफर्ट को एस्टेब्लिश किया है जो कामकाज के साथ निकल कर आता है और कामकाज के बाद भी मौजूद रहता है। उस धारा की वजह से आज आप एक अलग संतुष्टि महसूस करने वाले होंगे। दोपहर के समय अंतराल में आलस्य की स्थितियों से पूर्णतया संभल कर चलने का प्रयास करें और वहीं आप ये भी देखें कि जो यहाँ आपका आत्मविश्वास है वो लोगों को निरंतर तौर पर प्रभावित करने वाला रहेगा। इंट्यूशन का बेस भी बहुत एक पॉजिटिव नोट के साथ में आपके लिए बना हुआ है, जो जीवन की विजय का प्रमुख क्रम स्थापित करता चला जाता है। रचनात्मक कार्यों में वृद्धि के अच्छे संकेत आपके साथ बने हुए हैं। तुला राशि, रिसर्च संबंधी कामकाज में धैर्य स्थापित करके चलिएगा। मेटल संबंधी कार्य में जल्दबाजी दिखाने से पूर्णतया बचें। वहीं वाणी संबंधित कामकाज में ये समय आपको एक अलग सिरे के साथ में प्रतिबिंबित करता चला जा रहा है, उसमें भी कोई रुकावट और परेशानी नहीं है। यही वो अंतराल है जहां भूमि संबंधित निवेश में थोड़ा सा संभलिएगा। आकस्मिक तौर के ऊपर कोई भी समस्या आती है उसको उतना ही सिरे के साथ में सुलझाना आपके लिए एक अति आवश्यक क्रम कहा जाएगा। और ये भी याद रखें आप कि जो कहीं ना कहीं क्षमताओं के ऊपर प्रश्न चिन्ह लग रहे हैं, ये कार्य आपने ऐसे क्यों किया, इस तरह से आप बढ़ सकते थे, उन सारी अवस्थाओं के अंदर जितना धैर्य आप स्थापित और हासिल करेंगे उतनी ही ये यात्रा आपके लिए बेहतर के क्रम को स्थापित करती चली जाएगी। बढ़ते हैं वृश्चिक राशि की ओर। व्यापारिक जीवन के अंदर उत्तम स्थितियां आपका स्वागत कर रही है। गृहस्थ पक्ष का सहयोग आपके लिए यहाँ पुरजोर तरीके से बना रहेगा। सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में वृद्धि है। कम्युनिकेशन में जो कई बार पारिवारिक जनों के साथ में गैप आता है उसको दूर करने की पूरी पूरी जरूरत रहेगी। आप ये भी गौर करें कि जो आपने कोई भी लक्ष्य बड़ा स्वयं के लिए बनाया है उसके लिए जो पहला कदम लेना होता है या उस तरफ जो बढ़ना होता है उसकी शुरुआत आज के दिवस में यहाँ पूरे ही उत्साह के साथ में की जा सकती है। कोई भी रुकावट और बाधा हम वहाँ आपके लिए नहीं देखते। ये भी याद रखें कि जो रेगुलर रूटीन आपने अपना कर रखा हुआ है उसमें और ज़्यादा तीव्रता के साथ में इंटेंस अप्रोच में चलने का प्रयास ज़रूर करें। यही वो क्रम है जहां टेक्सटाइल संबंधी कामकाज में भी बड़ी सफलता के आधार बन सकते हैं। चलते हैं धनु राशि की ओर। प्रथमतया यहाँ जो छोटी छोटी बातें मन मस्तिष्क को परेशान करती है उनको हटाकर उनसे एग्जिट लेकर आज आगे बढ़ने की ज़रूरत है। ये दिन कुछ संघर्षों से भरा हो सकता है, उसकी तैयारी करके रखिएगा। खान पान पर नियंत्रण रखने का प्रयास करें।
जो किसी व्यक्ति विशेष के साथ में आपने कार्य को आगे बढ़ाया है परंतु उसकी शैली शुरुआत से ही पसंद नहीं आ रही है, हम अपनी एनर्जी का हंड्रेड परसेंट वहाँ फ्लो एस्टेब्लिश नहीं कर पा रहे हैं। सोचने की ज़रूरत है किस तरह के परिवर्तन की ओर जाकर जीवन को देखा जाए। इसी एक स्थिर आधार पर आप ये भी गौर कीजिएगा कि जो यहाँ यात्राओं से संबंधित कार्य है उसको टालना भी ज़्यादा अच्छा रहेगा। भाग्य का सहयोग उस स्तर पर नहीं है जैसा आप चाहते हैं। फोकस में जहाँ पर भी कमी महसूस होती है वहाँ पुनः स्वयं को एक बार संभालने की ज़रूरत रहेगी। मकर राशि, अपनी क्षमताओं पर विश्वास करके चलना जीवन का एक अभिन्न अंग आज बनाकर रखिएगा। वहीं शेयर मार्केट संबंधी कार्य में दोपहर के बाद का निवेश अच्छा है। मकर राशि के जातकों के लिए यहाँ पर डिसिप्लिन में रहने की ज़रूरत है। लोगों के साथ में चर्चा हो रही है और घंटा भर ज़ाया हो गया और आज का ऊर्जावान दिवस ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहता। इसी वजह से आप उस टाइम बाउंडेड प्रोसेस के साथ खुद को बार बार याद दिलाने का प्रयास कीजिएगा कि हमारे सामने कौन से कार्य मौजूद है। जो माइंडसेट में आपने चेंजेस किए हैं उसको अपनाने में अभी थोड़ा सा समय और लग सकता है, इससे इनकार हम नहीं करेंगे। और वहीं अपनी वाणी पर जितना नियंत्रण रखकर आप चलेंगे, यानी कि निर्णायक मौक़ों पर सुनना अधिक है, कहना कम है, और जब कहें तो फैक्ट के साथ में कहें। इस यात्रा को अपने साथ में आप एस्टेब्लिश करके चलते चले जाइएगा। वहीं कुंभ राशि, सोच में किसी भी तरीके का भय का मार्ग बनाने से बचें। नौकरी पेशा जीवन में आज कुछ अवरोध सामने निकल कर आ सकते हैं, उनसे भी संभलने की जो स्थितियां होती है वो अपने साथ आप ज़रूर बनाते चले जाएं। ये याद रखने का प्रयास करें कि जो आध्यात्मिक चिंतन की परिभाषाएं हैं वो मन के भीतर बहुत अच्छे से स्थापित होकर आगे बढ़ रही है। जातकों को चाहिए कि आप अपनी सोच में जिस परिपक्वता के साथ में चल रहे हैं, प्रत्येक व्यक्ति से ऐसी आशा और अपेक्षा रखने से आप बचिएगा। लोह संबंधी कामकाज में भी यहाँ अनजान व्यक्ति के साथ किसी भी तरीके का बड़ा निर्णय स्थापित करने से बचना एक बेहतर क्रम कहा जाएगा। और वहीं आप ये भी देखें किसी रिलेशन के साथ में चल रहे हैं, लंबे समय से कुछ खुशनुमा पलों का इंतज़ार था जो अभी तक सामने नहीं निकल कर आ पाए, वहाँ पर भी आपके लिए अब एक पॉजिटिव अप्रोच बनती चली जा रही है। तो वहीं मीन राशि, प्रथमतया पराक्रम में यहाँ आपके लिए वृद्धि है। अति उत्साह के साथ में कोई भी गड़बड़ नहीं हो जाए, ये आप ध्यान रखिएगा। नौकरी पेशा जीवन हो या फिर व्यापारिक जीवन, टाइम बाउंडेड कमिटमेंट के साथ में चलने की रिक्वायरमेंट रहेगी। आत्मविश्वास का सिरमौर आधार बना हुआ है, परंतु वो अति आत्मविश्वास की ओर जाने वाला नहीं हो, ये भी गौर करने की जरूरत है। वहीं मेडिकल और टेक्निकल फील्ड के साथ में यदि आपका जुड़ाव है, भागदौड़ है, परंतु वहीं सफलता भी निहितार्थ रहने वाली रहेगी। अपनी क्षमताओं के ऊपर विश्वास करके जीवन को देखने का पूर्णतया प्रयास आप करते चले जाइएगा। ये याद रखें कि जो कार्य अधूरे छूटे हुए हैं वो भी करने पूर्ण हमें ही हैं और उनके लिए भी अपने दृष्टिकोण को लगातार अपनाकर चलना अति आवश्यक क्रम है। कुल जमा जोड़ आज का दिन ऊर्जावान है, उस ऊर्जा को बहुत अच्छे से यूसेज में लेकर आते हुए चलने का प्रयास आप जरूर करने वाले रहें। तो ये था 7 दिसंबर 2022 का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।